बहां मांगो जो मांगना है, रूप सिंग जी बोले गुरु देव, मुझे मांगना ही नहीं आता, गुरु के बहुत कहने पर रूप सिंग जी बोले मुझे एक दिन, एक दिन का वक्त, एक दिन का वक्त दे दीजिए, घर भालों से पूछ कर बताता हूँ, घर जाकर मां से प पूछा तो बोली इतनी गरीबी है कुछ पैसे मांग लो फिर भी मन नहीं मांगा चोटी बेटी आ थी उसको उसने बोला पिता जी गुरू ने जब कहा कि मांगो तो कोई चोटी मोटी चीज ना मांग लेना इतनी चोटी बेटी की बात सुनके रूप सिंग जी बोले कल तू ह जी साथ चल गुरू से तू ही मांग लेना अगले दिन दोनों गुरू के पास गए रूप सिंग जी बोले गुरू देव मेरी बेटी आप से मांगेगी मेरी जगा और नन्नी बेटी बहुत समझदार थी रूप सिंग जी इतने गरीब थे घर के सारे लोग दिन में एक वक् आपकी बड़ी रहमत है गुरू जी मुझे एक ही बात चाहिए कि आज हम दिन में एक बार ही खाना खाते हैं अगर कभी आगया ऐसा वक्त आए कि हमें चार-पाई दिन में भी एक बार खाना खाएं तब भी हमारे मुख से शुकराना ही निकले हम कभी शिकायत ना करें शु बात से गुरू जी इतने प्रसंद हुए कि बोले जा बेटा अब तेरे घर के भंडार सदा भरे रहेंगे तो क्या तेरे घर पे जो आएगा वो भी खाली हात नहीं जाएगा तो ये है शुकर करने का फल सदा शुकर करते रहो सुख में सिम्रन दुख में अर्दास हर वेले शुकराना सुख में शुकराना दुख में शुकराना हर वेले हर समय हर वक्त सिर्फ शुकराना रब तेरा शुकर है दातेया तेरा शुकर है ऐ मौला तेरा शुकर है सेवा सिम्रन सतसंग करके तेरा शुकर मनाना आ जाए जिन्दगी ऐसे कर दे मेरी मुझे आवकात में रह अगर पूछे कोई राज खुशी का तेरी तरफ इशारा करूं खुशियों से भर दे जोली सबकी हर दुख सहना आ जाए यही प्रार्थना है